देश भर में कोरोना के बढ़ते संक्रमण को लेकर स्वास्तमंत्राले ने चिंता जाहिर की है स्वास्तमंत्राले के बताविक पिछले दो हफ्टों में नए मामलों में 47 प्रतीशत का इजाप्वा हुआ है देश में कोविट के केस मार्च 2020 से बैस शुरू हुए और सितंबर के मध्य में प्रती दिन 97,000 केस आते थे यानि एक दिन में ओसतन 97,000 नए केस देश में आते थे और फिर मध्य सितंबर से वो लगातार गिरते गए 9 फरवरी के बाद कुछ राजियों में नए केसे बढ़ने की वज़े से ये बढ़ना शुरू हुआ 21 फरवरी को 14,264 नए केस दिश में आए और अब खबर है राजधानी दिल्ली से जहां कोरोना वाइरस के दक्षन अफरीकी वेरियंट का पहला मरीज मिला है परदेश में कोरोना वाइरस एक बार फिर से अपने पैर पसार रहा है इस बीश राजधानी दिल्ली में कोरोना दक्षन अफरीका वेरियंट का पहला मामला सामने आया है जिसके मरीज को लोगनाएक अस्पताल में भढ़ती करा गया है पिड़ी शक्स केरल करहने वाला है और उसके उमरे 33 साल है मरीज 10 दिन पहले ही दक्षन अफरीका से लोटा था पुरे देश में इस वेरियंट के अब तक सिर्फ 5 मामले सामने आये है आपको बता दे कि दक्षन अफरीका वेरियंट के लक्षन सामाने कोरोना वारे जैसे ही है लेकिन ये स्ट्रेंड बहुत तेजी से फैलता है और इगवाओं को भी अपना निशाना बनाता है अंटीलिया केस में हर दिन नए नए फिलासे हो रहे हैं इस बीच महराश्चो सरकार ने मुंबई पोलिस के कई बड़े अधिकारियों का तबादला कर दिया अधिकारीय जिस फोर्स पर कुछ लोगों के मन में शंका है या मिडिया ने शंका की है या पोजिशन में कुछ बाते सामने रखी है उसकी जांच होने तक तबादले होने चाहिए फिल्म अभिनीता अक्षे कुमार आज से अपनी फिल्म राम सेतु की शूटिंग शूरू करेंगे शूटिंग से पहले अक्षे कुमार आयोध्या में राम लला के सामने मुहर्थ पूजा करेंगे अपनी फिल्म राम सेतू की शूटिंग के लिए अक्षा कुमार आज ही अयुध्या पहुचेंगे और शूटिंग से पहले राम जन्म भूमी परिसर में राम लला के सामने मोहर्द पूजा करेंगे अक्षय कुमार दोपर साड़े बारा बज़े आयुध्या पहुंचेंगे मोहर्त पूजा के बाद फिल्म के शुटिंग शुरू होगी अक्षय कुमार सर्यूगाट राम की पैड़ी भी जाएंगे फिल्म राम से तुका असी प्रतिशत शेड्यूल अयोध्या में शूट होगा फिल्म में अक्षा कुमार आर्कियोलोजिस्ट की भूमिका में होंगे खबर है कि अक्षा कुमार इस फिल्म में बिलकुल ही अलग अफदार में नजर आने वाले हैं अयोद्या में शुटिंग फूरी होने के बाद फिल्म का बाकी हिस्सा मुंबई में शूट किया जाएगा